Hello guys, this is Rahul taking you to micro classes new video. हमारी BEd की रेगुलर क्लासेस चल रही हैं, जिसमें आज की क्लास एक कॉमन क्लास होने वाली है। ये सेकंड कॉमन क्लास है। कॉमन क्लासेस आपके सभी पैडागोजी सब्जेक्ट्स जो हैं, जितने भी आप चूज करते हैं, उन सब में हेल्पफुल रहती है। उसके अलावा फिलोसफी और टेक्नोलॉजी में भी हेल्प करती है। आज का हमारा टॉपिक है difference between aim and objective, लक्ष्य व उद्देश्य में क्या डिफरेंस है। इसी के साथ शैक्षिक उद्देश्य व शिक्षण उद्देश्य में भी क्या अंतर है, ये भी इनके सिमिलर ही हो जाता है। इस मैडम को थोड़ा नीचे कर देते हैं, नहीं तो आपका ध्यान इस पे चला गया होगा। लक्ष्य व उद्देश्य में अंतर, शैक्षिक उद्देश्य व शिक्षण उद्देश्य में अंतर, ये क्वेश्चन BEd एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो ये आपके कई सब्जेक्ट में देखने को मिल जाता है, अगर एक सब्जेक्ट में आपके पेपर में नहीं आता तो दूसरे में आ जाएगा। इसी के साथ ये शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में बार बार आ रहा है, लॉन्ग क्वेश्चन के रूप में ये अभी तक देखने को नहीं मिला है, लेकिन शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में हर साल किसी न किसी सब्जेक्ट में ये पूछ ही लिया जाता है। इस वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके BEd एग्जामिनेशन के लिए हो जाता है। हमारा आज का टॉपिक है लक्ष्य व उद्देश्य में अंतर। लक्ष्य व उद्देश्य के बारे में अलग-अलग फिलोसफर के अलग-अलग विचार हैं। कुछ फिलोसफर या कुछ लोग लक्ष्य को बड़ा मानते हैं, कुछ उद्देश्य को बड़ा मानते हैं, लेकिन अधिकतर लोगों की अगर बात की जाए वे लक्ष्य को ही बड़ा मानते हैं और उद्देश्य को छोटा मानते हैं लक्ष्य से। इसी पॉइंट को लेकर हम भी चलने वाले हैं आज। अगर आप अपने जीवन में कोई बिंदु रखते हैं कि आपको वहां पर पहुंचना है या वो चीज आपको हासिल करनी है और वह जल्दी ही आपको प्राप्त हो जाए, ज़्यादा प्रयास न करने पड़े, ज़्यादा समय न लगे, उसे आप उद्देश्य कहेंगे। अगर वह आपको कई सालों में प्राप्त हो, बहुत परिश्रम करना पड़े, उसे आप लक्ष्य कहेंगे। लक्ष्य जो होता है वह बड़ा होता है, कठिन परिश्रमों के बाद मिलता है, और उद्देश्य छोटा होता है। छोटे-छोटे उद्देश्यों को आप आपस में मिलाकर लक्ष्य को प्राप्त करते हैं। जैसे आपको अगर डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बनना आपके जीवन का लक्ष्य हो गया, क्योंकि आप अचानक से तुरंत तो प्राप्त नहीं कर सकते, लेकिन डॉक्टर बनने के लिए आप एंट्रेंस टेस्ट तोड़ेंगे, कोई बुक पढ़ेंगे, कोई डिग्री लेंगे, उसके बाद आप डॉक्टर बनेंगे। यह सब जो एंट्रेंस टेस्ट, बुक, डिग्री वगैरह, यह सब आपके छोटे-छोटे उद्देश्य हैं। इन्हें मिलाकर आप लक्ष्य प्राप्त करेंगे। ठीक इसी प्रकार हो जाते हैं आपके शैक्षिक उद्देश्य व शिक्षण उद्देश्य। शिक्षा में अगर हम कुछ चीज़ प्राप्त करना चाहते हैं या किसी बिंदु पर पहुंचना चाहते हैं और वह आसानी से चले जाएं या थोड़े समय में चले जाएं, छोटा बिंदु हो, उसे हम शिक्षण उद्देश्य कहेंगे। और हमारा जो पॉइंट है, बिंदु है, वह बड़ा बिंदु है, कई सालों में हम वहां पर पहुंचेंगे शिक्षा के क्षेत्र में, उसे हम शैक्षिक उद्देश्य कहेंगे। लक्ष्य को हम शिक्षा में शैक्षिक उद्देश्य कहते हैं, वह उद्देश्य को शिक्षण उद्देश्य कहते हैं। वैसे यह शैक्षिक लक्ष्य होना चाहिए था क्योंकि उद्देश्य छोटे के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन शिक्षा के क्षेत्र में ये दो शब्द ऐसे ही एक्सेप्ट किए गए हैं। शैक्षिक उद्देश्य लक्ष्य के लिए यूज करते हैं और शिक्षण उद्देश्य उद्देश्य के लिए यूज करते हैं। अब इनको क्लियर रूप से समझते हैं।
जैसे ये आप हैं और आपने अपने जीवन में लक्ष्य रखा हुआ है, आपको टीचर बनना है, आपके जीवन का एक पॉइंट है, आपको टीचर बनना है। इसका मतलब है ये आपका लक्ष्य हो गया। अचानक से आप टीचर नहीं बन सकते। आपने जो पॉइंट रखा है अपने जीवन में, जो बिंदु रखा है जहां पर आपको पहुंचना है, उसके लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी आपको। ये हो गया आपका लक्ष्य, एम। अब टीचर तो आप अचानक से ऐसे नहीं बन सकते, उसके लिए आपको छोटे-छोटे उद्देश्य रखने पड़ेंगे अपनी ज़िंदगी में। पहला उद्देश्य आपका ये होगा कि मुझे बीएड एंट्रेंस टेस्ट तोड़ना है या फिर मुझे बीएड करनी है, एक उद्देश्य ये हो गया। उसके बाद दूसरा उद्देश्य आपका होगा कि मुझे सीटीईटी या फिर यूपी टेट क्लियर करना है, उसमें अच्छा स्कोर करना है, आपका ये दूसरा उद्देश्य हो गया। तीसरा उद्देश्य आपका हो जाता है आपको टीजीटी, पीजीटी, इसके अलावा या फिर केवीएस, सुपर टेट, कोई भी टेस्ट आपको तोड़ना है, ये आपका उद्देश्य हो गया तीसरा। इस प्रकार ये जो छोटे-छोटे ऑब्जेक्टिव्स हैं, जितने भी स्टेयर्स पे आप चढ़ते जाएंगे, ये आपके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। ऑब्जेक्टिव्स स्टेयर्स की तरह होते हैं जो आपको आपके एम की तरफ ले जाते हैं। ऑब्जेक्टिव्स छोटे होते हैं जैसे BEd, CTET, TGT, PGT. Aim आपका बड़ा होता है जो छोटे-छोटे ऑब्जेक्टिव को मिलकर आप हासिल करते हैं अपने जीवन में। ये हो जाते हैं आपके एम व ऑब्जेक्टिव। अब देख लेते हैं इनमें अंतर। फर्स्ट कॉलम आपका एम के लिए रहने वाला है, लक्ष्य के लिए। सेकंड कॉलम आपका ऑब्जेक्टिव के लिए रहने वाला है, उद्देश्य के लिए। अब अगर आपके पेपर में शैक्षिक उद्देश्य, शिक्षण उद्देश्य पूछे जाते हैं, मैं आपको बता चुका हूं, शैक्षिक उद्देश्य शिक्षा के क्षेत्र में लक्ष्य के बराबर होते हैं। लक्ष्य की जगह आप यहाँ पर शैक्षिक उद्देश्य लिख लीजिएगा और उद्देश्य की जगह यहाँ पर शिक्षण उद्देश्य लिख लीजिएगा। शैक्षिक उद्देश्य का मतलब होता है जो हमारे शिक्षा के उद्देश्य हैं कि हमें बालकों से क्या प्राप्त करना है, या हम जो बालकों को शिक्षा दे रहे हैं हमारा बिंदु क्या है जहां पर हमें पहुंचना है, बालकों का सर्वांगीण विकास करना है, उनका नैतिक व चारित्रिक विकास करना है, नैतिकता लानी है उनमें, सामाजिकता लानी है। ऐसे ऐसे बिंदु आपके बड़े बड़े जो आप अचानक से प्राप्त नहीं कर सकते, वे आपके शैक्षिक उद्देश्य में आएंगे। शिक्षण उद्देश्य में आपका कोई छोटा बिंदु आएगा। क्लासरूम जब आप टीचिंग कर रहे हैं, आपका क्या ऑब्जेक्टिव है, आप जो चैप्टर पढ़ा रहे हैं जैसे द गंगा, उसका क्या उद्देश्य है? उसका उद्देश्य है कि बच्चे गंगा के बारे में जान ले, गंगा नदी क्या होती है, क्या क्या लाभ है गंगा के। ये आपका छोटा बिंदु हो गया जहां पर आपको पहुंचना है, इसीलिए हम इसे शिक्षण उद्देश्य या उद्देश्य कह सकते हैं। और जो बड़ा बिंदु है कि बच्चे में धार्मिकता का या नैतिकता का विकास करना है, ये अचानक से हम नहीं कर सकते, ये आपका शैक्षिक उद्देश्य हो गया। बड़ा पॉइंट लक्ष्य, छोटा पॉइंट आपका उद्देश्य है। बड़ा पॉइंट शैक्षिक उद्देश्य शिक्षा के क्षेत्र में और छोटा पॉइंट शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षण उद्देश्य। जब आप क्लासरूम टीचिंग कर रहे हैं तो आपके क्या ऑब्जेक्टिव हैं छोटे छोटे। अब इनमें डिफरेंस देख लेते हैं। आई होप आपके समझ में आ गया होगा ऑब्जेक्टिव और एम में क्या डिफरेंस होता है। अब आप यहाँ पर शैक्षिक उद्देश्य लिख सकते हैं और यहाँ पर शिक्षण उद्देश्य लिख सकते हैं। अब आप चेंज करते रहिएगा खुद, जैसा आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए। फर्स्ट पॉइंट हमारा हो जाता है लक्ष्य में उद्देश्य निहित होते हैं। मैं आपको बता चुका हूं, छोटे-छोटे उद्देश्यों को मिलाकर ही हम लक्ष्य प्राप्त करते हैं। अपने जीवन में एक लक्ष्य रखते हैं, उसके बाद छोटे-छोटे उद्देश्य बनाते हैं, उसे प्राप्त करने के लिए हमें कौन-कौन से उद्देश्य प्राप्त करने होंगे।
अब उद्देश्य लक्ष्य की प्राप्ति में सहायक होते हैं, इजी है, आप समझ पाए होंगे। इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। एक प्रश्न है, क्या प्राप्त करना है, इसका जो उत्तर आता है वह आता है आपका लक्ष्य। जैसे कोई आपसे पूछे आपको क्या प्राप्त करना है, आपको शिक्षक की नौकरी प्राप्त करनी है, शिक्षक की पोस्ट प्राप्त करनी है, मतलब आपको शिक्षक बनना है, यह हो गया आपका लक्ष्य है। दूसरा प्रश्न होता है कैसे प्राप्त करना है, यह हो जाता है आपका उद्देश्य। कैसे प्राप्त करना है, बीएड के द्वारा प्राप्त करना है, बीटीसी के द्वारा प्राप्त करना है, सुपर टेट करना है या केवीएस करना है, कैसे प्राप्त करना है, इसका जो आंसर आएगा वो हो जाता है आपका objective. थर्ड पॉइंट है, लक्ष्य परोक्ष होते हैं तथा अप्रत्यक्ष रूप से प्राप्त किए जाते हैं। परोक्ष मतलब हमारे सामने नहीं होते, हम छोटे-छोटे काम करते हैं अप्रत्यक्ष रूप से और उन्हें प्राप्त करते हैं। जैसे आपको टीचर बनना है, जब आपको टीचर बनना है तो आप बीएड क्यों कर रहे हो? बीएड करके आप टीचर बन जाओगे? नहीं, टीचर बनने के लिए तो आपको काफी कुछ करना पड़ेगा। फिर आप बीएड क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारा जो एम है वो परोक्ष है। परोक्ष चीज को प्राप्त करने के लिए हमें छोटे-छोटे दूसरे रास्तों से जाना पड़ता है। टीचर बनने के लिए हमें बीएड करनी होगी, छो-, छोटे-छोटे और काम करने होंगे, तब जाकर हमें हमारा लक्ष्य प्राप्त होगा। इसी तरह उद्देश्य है, और उद्देश्य प्रत्यक्ष होते हैं हमारे और प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त किए जाते हैं। जैसे आपका उद्देश्य है बीएड करना, आपने बीएड का एंट्रेंस दिया, बीएड में एडमिशन ले लिया और बीएड आपने पास कर ली। उद्देश्य आपका बीएड था और आपने बीएड ही की। यह होता है प्रत्यक्ष, बिल्कुल आपके सामने, जैसा आपने चाहा ऐसा हुआ। लेकिन लक्ष्य आपका टीचर बनना है, कर आप बीएड और सी टेट रहे हैं, ये आपका हो जाता है परोक्ष। लक्ष्य को लंबी अवधि में प्राप्त किया जाता है, उद्देश्य को छोटी अवधि में प्राप्त किया जाता है। आप समझ पाए होंगे कि उद्देश्य हम आसानी से प्राप्त कर सकते हैं छोटे टाइम में, लेकिन लक्ष्य लंबा समय लेगा आपका प्राप्त होने में। लक्ष्यों का आधार दार्शनिक होता है। दार्शनिक मतलब हमारे समाज की जैसी सोच है ऐसा हमारा दर्शन होता है। अब आपकी सोच है आपको टीचर बनना है, या आपके समाज से आई है कि समाज में शिक्षक की काफ़ी इज्जत है, सैलरी अच्छी है, आराम की जॉब है, ये हमारी सामाजिक या दार्शनिक सोच है। इसके आधार पर हमने लक्ष्य निर्धारित किया है। लेकिन उद्देश्य का आधार मनोवैज्ञानिक होता है, साइकोलॉजिकल होता है। हम उद्देश्य मनोविज्ञान के अनुसार निर्धारित करते हैं अपने। हमें बीएड करनी है, हमारे अनुसार है कि बीएड करेंगे तो हम लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे। लक्ष्य का मापन करना आसान नहीं होता, उद्देश्य का मापन करना आसान होता है। लक्ष्य हमारा है, हमें बच्चों में नैतिक विकास करना है, आध्यात्मिकता लानी है, नागरिकता लानी है, उनकी आंतरिक शक्तियों का विकास करना है। अब इसका मापन कैसे करेंगे कि बच्चे में आध्यात्मिकता किस, किस हद तक आई या किस लेवल तक आई। हमें बच्चे का सर्वांगीण विकास करना है, किस स्तर तक हमने उसका सर्वांगीण विकास कर दिया, मापन करना इतना आसान तो नहीं है। लेकिन हमारा उद्देश्य है कि हमें बीएड करनी है, अगर हमारी बीएड हो गई तो हमारा उद्देश्य प्राप्त हो गया। हमारा उद्देश्य है बच्चे गंगा नदी के बारे में समझ लें, जो हम आज गंगा नदी का पाठ पढ़ा रहे हैं, उसके बाद हम एक टेस्ट ले सकते हैं गंगा नदी के बारे में, बच्चों के अच्छे नंबर आए तो हम समझ सकते हैं हमारा उद्देश्य प्राप्त हो गया। उद्देश्य को, उद्देश्य का मापन करना आसान होता है, लक्ष्य का मापन करना आसान नहीं होता। सेवंथ पॉइंट है, लक्ष्य को पूर्ण रूप से प्राप्त नहीं किया जा सकता। जैसे मैंने बताया कि हमें बालक का सर्वांगीण विकास करना ही हमारा लक्ष्य है। अब इसको कैसे प्राप्त करेंगे पूर्ण रूप से हम? इसका तो कोई निश्चित नियम नहीं है या निश्चित सीमा नहीं है। इस सीमा तक हम बालक का सर्वांगीण विकास कर सकते हैं या बालक में हम, या बालक का हमें चारित्रिक नैतिक विकास करना है जिससे बच्चे बड़ों का सम्मान करें। अब कोई दूसरा उससे भी ज़्यादा बड़ों का सम्मान कर सकता है। हम नहीं कह सकते कि इसकी कोई सीमा है या फिर इसे पूर्ण रूप से प्राप्त किया जा सकता है। उद्देश्य को हम पूर्ण रूप से प्राप्त कर सकते हैं। हमें BEd करनी है, अगर BEd हो गई हमारा उद्देश्य प्राप्त हो गया, जैसा मैंने यहाँ पर बताया। अगर गंगा नदी के बारे में बच्चों के अच्छे नंबर आ गए टेस्ट में तो हमारा उद्देश्य प्राप्त हो गया। लक्ष्य परिवर्तनशील होते हैं, उद्देश्य निश्चित होते हैं। लक्ष्य परिवर्तनशील होते हैं, जिसकी जैसी सोच उसके ऐसे लक्ष्य होंगे, जैसा समाज वहाँ के ऐसे लक्ष्य होंगे, जिस समाज की जैसी शिक्षा उसके ऐसे लक्ष्य शैक्षिक उद्देश्य होंगे। लेकिन उद्देश्य जो होते हैं वह निश्चित होते हैं। जैसे हम गंगा नदी पाठ पढ़ रहे हैं तो गंगा नदी पाठ का उद्देश्य है बच्चे गंगा नदी के बारे में समझ लें, गंगा नदी के बारे में ज्ञान प्राप्त करें। अब दस साल के बाद अगर कोई दूसरा टीचर उन्हें गंगा नदी का पाठ पढ़ाए तो वे पहाड़ों या यमुना नदी की जानकारी नहीं प्राप्त करेंगे, फिर भी गंगा नदी की जानकारी प्राप्त करेंगे, क्योंकि उद्देश्य निश्चित होते हैं, उद्देश्य फिक्स्ड है। नाइन्थ पॉइंट हो जाता है हमारा, इनका स्वरूप अधिक व्यापक होता है, मतलब लक्ष्य बड़े होते हैं, ये संकुचित व विशिष्ट होते हैं, छोटे होते हैं, विशिष्ट मतलब टू द पॉइंट होते हैं। जैसे गंगा नदी की बात कर रहे हैं तो गंगा नदी के बारे में ज्ञान प्राप्त करेंगे, हमें BEd करनी है तो सीधा BEd का ही फॉर्म भरेंगे, कुछ और नहीं, विशिष्ट होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं ये। ये स्पेसिफिक है न कि स्पेसिफिकेशन, इसे स्पेसिफिक लिख लेना, A T I O N हटा देना। टेंथ पॉइंट है, लक्ष्य का संबंध सभी विषयों से होता है, किसी एक विषय से नहीं होता लक्ष्य का संबंध या फिर शैक्षिक उद्देश्य का संबंध हमारे। अगर हम बात करेंगे कि हमें बालक का सर्वांगीण विकास करना है तो हम ये नहीं कहेंगे कि हमें सिर्फ इंग्लिश के द्वारा सर्वांगीण विकास करना है या मैथ के द्वारा सर्वांगीण विकास करना है। सामाजिक हमें अच्छा नहीं लगता, सामाजिक के द्वारा हम सर्वांगीण विकास बच्चे का नहीं करेंगे, हम सब सब्जेक्ट की बात करते हैं। लेकिन उद्देश्य का संबंध किसी विषय या किसी प्रकरण से होता है। उद्देश्य मतलब शिक्षण उद्देश्य। आप क्लास में पाठ पढ़ा रहे हैं उसका मतलब एक विषय से ही होगा और एक टॉपिक ही होगा, उसी के बारे में आप बताएंगे, सभी विषय की वहां पर आप बात नहीं करेंगे। इलेवंथ पॉइंट हो जाता है हमारा, लक्ष्य शिक्षण कार्यक्रम को दिशा प्रदान करता है। दिशा प्रदान करता है कैसे? किसी का लक्ष्य है उसे टीचर बनना है तो वो टीचिंग फील्ड में जाएगा, किसी का लक्ष्य है उसे डॉक्टर बनना है वह तो वह उसी फील्ड में जाएगा, दूसरे फील्ड के बारे में सोचेगा भी नहीं। यह शिक्षण कार्यक्रम को दिशा प्रदान करता है।
इसके अलावा हमारा शिक्षा का लक्ष्य या शैक्षिक उद्देश्य है कि हमें बच्चों का आध्यात्मिक विकास करना है, तो हमारा जो शिक्षण कार्यक्रम है वो अध्यात्म की तरफ चलेगा, हम धर्म ग्रंथ वगैरह पढ़ेंगे। हमारा दूसरा शैक्षिक उद्देश्य हो जाता है हमें बच्चों में व्यवहारिकता लानी है व तकनीकी की जानकारी देनी है, तो हमारा शिक्षण कार्यक्रम दूसरी दिशा में जाएगा। जो लक्ष्य है वह शिक्षण कार्यक्रम को दिशा प्रदान करता है, लेकिन उद्देश्य उस दिशा में एक विशेष बिंदु होता है। बिंदु मतलब में जो स्टेयर्स थी, सी टेट, यूपी टेट जो भी आपको प्राप्त करने, छोटे छोटे बिंदु होते हैं उद्देश्य की दिशा में। लक्ष्य की प्राप्ति या हमारे शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति की जिम्मेदारी स्कूल व समाज व राष्ट्र सभी की होती है। ऐसा नहीं होता कि हमें बच्चे का सर्वांगीण विकास करना है तो सिर्फ एक शिक्षक को करना है, एक इंसान को ही करना है या किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को करना है, सभी को करना है जो उसके आसपास रह रहे हैं। लेकिन उद्देश्य या हमारे शिक्षण उद्देश्य की प्राप्ति मुख्य रूप से एक शिक्षक की ही होती है। यह डिफरेंस था आपके एम व ऑब्जेक्टिव में, educational objective व teaching objective में। आई होप आप समझ पाए होंगे। कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे अपने ग्रुप्स में शेयर कर सकते हैं। बीएड की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.